ऑडियो सिक्स, बुराइयों के अंधकार में अच्छाइयों की सीखें। लेखक पंडित श्री राम शर्मा आचार्य। केवल अपने लिए ही नहीं, गया में कैदियों से शारीरिक श्रम कराया जाता है, लेकिन उनकी जीविका जितने पैसे काटकर शेष उन्हें मजदूरी के रूप में दे दिया जाता है। ये लोग इस थोड़ी सी मजदूरी को जमा करते जाते हैं। वर्ष के अंत तक पहुँचते पहुँचते यह रकम काफ़ी इकट्ठी हो जाती है। आजकल संरक्षण में रखकर कैदी बाहर खेतों या बिल्डिंगों में मजदूरी के लिए भी भेजे जाते हैं। कल्पना कीजिए, थोड़ी सी मजदूरी इन्हें मिलती होगी, वह इन सब के लिए क्या अर्थ रखती है? यह उनके लिए कितनी मूल्यवान हो सकती है? कैदियों में अपराध वृत्ति होती है और उसकी सजा उन्हें जेल में काम करके भुगतनी पड़ती है। वहीं इनमें अपनी पुरानी गलती के प्रति पछतावा और सत्प्रवृत्तियों का उदय होता है। मनुष्य में देर सवेर सात्विक दैवी भावनाओं का उदय होता ही है। उसे शुभ प्रेरणा देने मात्र की आवश्यकता है। उनमें पवित्र सात्विक भावनाओं को जगाने की, गुणों को उत्साहित करने की ज़रूरत है। स्वास्थ्य एवं कर मंत्री श्री अब्दुल कयूम अंसारी गया जेल में कैदियों को वह वार्षिक मजदूरी बांटने के लिए खड़े हुए। उन्होंने कहा, आप लोगों ने आलस्य छोड़कर अपने को सुधार कर जो यह पैसे कमाए हैं, वे आप सबके लिए बड़े ही पवित्र हैं। श्रम करना भी परमात्मा की सेवा ही है, क्योंकि कड़ा परिश्रम करने वाले में गंदी प्रवृत्तियाँ उठ नहीं सकती। गया सेंट्रल जेल के कैदियों ने एक हजार तिरसठ रुपए कमाए हैं। यह रकम आप में बांट दी जाएगी। क्या आपको इस संबंध में कुछ कहना है? इतना सुनकर एक कैदी उठा। वह बोला, हम लोगों की पाप वृत्तियाँ अब दब गई है और हम मनुष्य मात्र की सेवा को अपने जीवन का अंग बना रहे हैं। यह पैसा हमने अपने लिए नहीं, उन मुसीबत में फंसे हुए लोगों के लिए कमाया है जो हर तरह निर्बल, दीनहीन और दयनीय जीवन व्यतीत कर रहे हैं। हम गिरे हुए समाज को उठाने में अपने धर्म की कमाई लगाकर धर्म को व्यवहारिक रूप देना चाहते हैं। तो आप सबने क्या तय किया है? मंत्री जी ने पूछा। इस राशि को किसी परोपकार के काम में लगाया जाए। एक कैदी ने सुझाव दिया, किसी आध्यात्मिक संस्था को दान दे दिया जाए जो जनता की सेवा के द्वारा भगवान की सेवा करती हो।
मंत्री जी ने सुझाव दिया, यह रकम जवाहरलाल नेहरू स्मारक कोष को दान स्वरूप दी जा सकती है। वहाँ इसका सदुपयोग होगा। मंजूर है, यह दान सबसे अच्छा रहेगा, सबने एक स्वर में कहा। वह एक हजार तिरसठ रुपये दान दे दिए गए। किसी के लिए अच्छा पिता, अच्छा पति अथवा एक सफल गृहस्थ ही हो सकना पर्याप्त नहीं है। यह तो मनुष्य में होना ही चाहिए। इनमें कोई विशेषता नहीं है। केवल अपने लिए और अपने व्यक्तिगत परिवार के लिए जीवित रहना है और उसके लिए ही सुख सुविधाएँ जुटाते रहने को न तो उदारता और न पुरुषार्थ कहा जाएगा। जब मनुष्य इस परिधि से आगे बढ़ता है, सही अर्थों में, तभी वह कुछ करता है। कैदियों का वह दान परोपकार के लिए एक अच्छा उदाहरण है। हमारा सत्संकल्प। हम ईश्वर को सर्वव्यापी, न्यायकारी मानकर उसके अनुशासन को अपने जीवन में उतारेंगे। शरीर को भगवान का मंदिर समझकर आत्मसंयम और नियमितता द्वारा आरोग्य की रक्षा करेंगे। मन को कुविचारों और दुर्भावनाओं से बचाए रखने के लिए स्वाध्याय एवं सत्संग की व्यवस्था रखे रहेंगे। इंद्रिय संयम, अर्थ संयम, समय संयम और विचार संयम का सतत अभ्यास करेंगे। अपने आप को समाज का एक अभिन्न अंग मानेंगे और सबके हित में अपना हित समझेंगे। मर्यादाओं को पालेंगे, वर्जनाओं से बचेंगे, नागरिक कर्तव्यों का पालन करेंगे और समाजनिष्ठ बने रहेंगे। समझदारी, ईमानदारी, ज़िम्मेदारी और बहादुरी को जीवन का एक अविच्छिन्न अंग मानेंगे। चारों ओर मधुरता, स्वच्छता, सादगी एवं सज्जनता का वातावरण उत्पन्न करेंगे। अनीति से प्राप्त सफलता की अपेक्षा नीति पर चलते हुए असफलता को शिरोधार्य करेंगे। मनुष्य के मूल्यांकन की कसौटी उसकी सफलताओं, योग्यताओं एवं विभूतियों को नहीं, उसके सद्विचारों और सत्कर्मों को मानेंगे। दूसरों के साथ वह व्यवहार नहीं करेंगे जो हमें अपने लिए पसंद नहीं।
नर नारी परस्पर पवित्र दृष्टि रखेंगे। संसार में सत्प्रवृत्तियों के पुण्य प्रसार के लिए अपने समय, प्रभाव, ज्ञान, पुरुषार्थ एवं धन का एक अंश नियमित रूप से लगाते रहेंगे। परंपराओं की तुलना में विवेक को महत्व देंगे। सज्जनों को संगठित करने, अनीति से लोहा लेने और नवसृजन की गतिविधियों में पूरी रुचि लेंगे। राष्ट्रीय एकता एवं समता के प्रति निष्ठावान रहेंगे। जाति, लिंग, भाषा, प्रांत, संप्रदाय आदि के कारण परस्पर कोई भेदभाव न बरतेंगे। मनुष्य अपने भाग्य का निर्माता आप है। इस विश्वास के आधार पर हमारी मान्यता है कि हम उत्कृष्ट बनेंगे और दूसरों को श्रेष्ठ बनाएंगे तो युग अवश्य बदलेगा। हम बदलेंगे, युग बदलेगा। हम सुधरेंगे, युग सुधरेगा। इस तथ्य पर हमारा परिपूर्ण विश्वास है।